आए नाजरीन आज हम आपको टिंडों की भुजिया बनाना सिखलाते हैं, इसके लिए हमने ये चंदे कशिया ली है, हमारे पास फ्रेश टिंडे तो नहीं है, तो हमने ये फ्रोजन ही लिए है, तो हमने 1 टी स्पून जो है, वो सॉल्ट लिया है, 1 टी स्पून ग्रश्च चि कर लिया है, और ये तिंडे जो है, ये फ्रोजन तो बस ठीक बनते हैं, लेकिन फ्रेश जो है, वो बहुत मज़े के बनते हैं, और फ्रोजन जो है, उनको तयार होने में भी काफी वक्त लगता है, वो गलते नहीं आसानी से, तो अब आप अपनी कुकिंग पॉट में जो है टर्मरिक पाउडर, कॉरियंडर पाउडर वगयरा जो था, क्यूमिन सीज्स वो आप डाल लेंगे, और साथ ही आपने जो टोमैटो था, उसको काट के डाल देना है, अब आपने जो है, वो इसको कवर कर देना है, अच्छा, ये है चूंकि ये फ्रोजन है, देर लगेगी पकने में तो इसमें हम पानी एड़ करेंगे, लेकिन अगर आप फ्रेश टिंडे बना रहे होंगे, तो आपको इसमें पानी शामिल नहीं करना पड़ेगा, तो ये सारा कुछ ही आपने कच्छा डाल कर इसको पका लेना है, और इसको बंद कर देना है, और जब आप देखे कि अगर टिंडे आपके नहीं गले और ये बिलकुल खोशक हो गया है पानी इसका, तो आप इसमें हसमें जरूरत पानी एड़ कर दें, जैसे कि हमने वन कप पानी इसमें एड़ किया है, अब हम इंतजार करेंगे कि ये टिंडे ये अच्छी तरह पर गल जाएं, और ये द और ये भुने भुने से दिखाई देने लगेंगे तो आपको पता लग जाएगा कि अब ये बिलकुल तयार हैं, जब ये तयार हो जाएं तो आप इसमें फ्रेश कोरी अंडर काट के डालनें, टिंडों की भुजिया में जो हरी मिर्चे नहीं डलती, चुँके इसमें जित इंपल है बनानी और बहुत मज़ी की बनती है, बहुत पसंद आएगी, तो खुदा करे कि आपकी ये डिश बहुत अच्छी तयार हो, इसके साथ ही हमें इजासत दीजिए, अल्हाफेज